हे गाइस, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं आप लोग के लिए लेटेस्ट पैटर्न पे। जी हाँ मेरे दोस्त, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि बोर्ड परीक्षा 2023 में आप लोगों का 20 मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा शुरू शुरू में। तो 20 मार्क बहुत होते हैं यार, 70 में आप लोग का 20 मार्क और पासिंग के लिए आपको मात्र 23 नंबर ही आ, चाहिए होता है। तो आप समझ सकते हो 20 मार्क का वेटेज बहुत ज़्यादा होता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोग के social science यानी सामाजिक विज्ञान से पूरा का पूरा पूरी बुक से देखिए इंपॉर्टेंट सारे के सारे इंपॉर्टेंट जितने भी ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सारा का सारा लाया हुआ हूँ। तो एक एक कर कर मैं सारा ये क्वेश्चन आपको इस वीडियो में सॉल्व कराने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इससे डी टू आपके board exam में कई सारे क्वेश्चन फंसेंगे। तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। और बाकी आप जो मतलब आप लोग का लेटेस्ट पैटर्न आया हुआ है उसका मतलब वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के मैं डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक डाल दूंगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहला जो पहला सबसे हम लोग का फर्स्ट प्रश्न है कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ, मतलब हुआ वह कौन सा देश है। काफी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आप लोग के board exam प्रश्न पूछ चुका है कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ जिस देश से हुआ वह है इटली, जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड। तो I hope आप सब लोग जानते हो, अपने फर्स्ट ही चैप्टर में आप, चैप्टर में आपने पढ़ा है कि फ्रांस, फ्रांस से ही राष्ट्रवाद का प्रारंभ हुआ था। ठीक है, उसके बाद देखिए सेकंड प्रश्न क्या है। सेकंड प्रश्न है कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था। नेपोलियन जो था उसका संबंध किस देश से था। तो आपने फर्स्ट ही चैप्टर में, ये भी फर्स्ट ही चैप्टर का क्वेश्चन है, आ, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय वाले से। ठीक है, नेपोलियन का संबंध कहाँ से था? फ्रांस से था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला थर्ड नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया। ओके, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया? 1920 में, 1919 में, 1930 में, 1942 में। तो देखिए महात्मा गांधी के तीन मतलब महत्वपूर्ण आंदोलन थे, एक असहयोग आंदोलन, ठीक है, एक सविनय अवज्ञा आंदोलन और एक भारत छोड़ो आंदोलन। तो जो असहयोग आंदोलन था यह 1920 में महात्मा गांधी जी के द्वारा मतलब प्रारंभ किया गया था, चालू किया गया था। तो इसका आंसर तो ये फर्स्ट हो जाएगा। लेकिन दो और इनके जो आंदोलन हैं, ठीक है, एक सविनय अवज्ञा आंदोलन है वह 1930 में प्रारंभ किया गया था और एक भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 में प्रारंभ किया गया था। तो ये तीनों मतलब जो आंदोलन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप इन तीनों मतलब इन तीनों का अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ये प्रश्न है। ठीक है, तो देखो संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है, तो देखो जब आ, मतलब विश्व युद्ध हो रहे थे, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना हुआ। संयुक्त राष्ट्र संघ एक संस्था है जिसके मतलब अंतर्गत जैसे देखो मान लो हम लोग के यहाँ मतलब दो मतलब लोगों के बीच झगड़ा हो जाता है तो वो न्यायालय जाते हैं, ठीक है, या दो मतलब राज्यों के बीच झगड़ा हो जाता है तो वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि नहीं दो देशों के बीच झगड़ा हो जाए तो वो मतलब न्याय या किसी भी चीज़ के लिए कहाँ जाएंगे, तो उसके लिए एक बनाई गई है संस्था संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है। तो वही है संयुक्त राष्ट्र संघ। लेकिन इसका और भी बहुत सारे कार्य हैं, इतना ये सीमित नहीं है, बहुत मतलब क्षेत्रों में इसके कार्य हैं। बस यहाँ ये जानिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो वो है न्यूयॉर्क में, ठीक है। ऑप्शन है वाशिंगटन, जिनेवा, न्यूयॉर्क, ऑस्ट्रिया, तो सही ऑप्शन है न्यूयॉर्क, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में। उसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न है कि अफ्रीका में किस बीमारी के प्रसार के कारण अधिकांश जानवरों की मृत्यु हो गई, ठीक है। काफी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है प्लेग, मलेरिया, एनिमल फीवर या फिर रिंडर पेस्ट। तो देखिए रिंडर पेस्ट नामक बीमारी के कारण, ठीक है, अधिकांशतः जो पशु थे उनकी मृत्यु हो गई थी अफ्रीका देश में। क्लियर? तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। ओके, चलिए अब हम आगे के पांचवें के बाद आगे कुछ प्रश्न है इधर इस साइड, इनको हम लोग देख लेते हैं। पूरे के पूरे मैंने 20 आप लोग के ये प्रश्न लिया हुआ है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? ओके, ऑप्शन है गहन खेती, वनोन्मूलन, अधिक सिंचाई, अति पशुचारण। देखिए पंजाब में भूमि निम्नीकरण का क्या मतलब है? भूमि निम्नीकरण का मतलब है, देखिए कई जगह आप लोग का ये लिखा होगा लेकिन कोई केवल ऐसे पढ़ देते हैं, इसका मतलब नहीं समझाते हैं। भूमि निम्नीकरण का मतलब है कि भूमि की गुणवत्ता का कम होना, ठीक है। क्या? भूमि की गुणवत्ता का कम होना। जैसे आप लोगों ने जैसे बंजर भूमि देखा होगा, उसकी मतलब एकदम मतलब भूमि की गुणवत्ता कम होने का मतलब कि वही मतलब वो एक तरह से मतलब फसल कम उसमें उगे या फसल योग्य वो ना हो, ठीक है। या पहले खूब उसमें फसल होती थी और अब मतलब उससे अच्छी फसल नहीं हो रही है, इसका मतलब वही है कि पहले की अपेक्षा अब मतलब उसका क्या हो गया, गुणवत्ता कम हो गया। तो यही सिंपल यही लॉजिक है कहने का, ठीक है। तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है, ये क्वेश्चन पूछा जाए तो देखिए इसका चार ऑप्शन है गहन खेती, वन उन्मूलन और अधिक सिंचाई, अति पशुचारण। तो इसका ये मतलब अधिक सिंचाई ये ऑप्शन सही है। अधिक सिंचाई के कारण मतलब भी मतलब देखिए आप कहोगे कि अधिक सिंचाई के कारण मतलब कम होता है क्या, मतलब भूमि की गुणवत्ता। तो हाँ, जहाँ अधिक दिनों तक देखिएगा अगर कोई खेत है उसमें अधिक दिनों तक मतलब सालों सालों तक उसमें अगर पानी लगा रहे ना तो वो कुछ दिनों बाद उसकी गुणवत्ता एकदम कम हो जाएगी, बहुत दिनों बाद वो बंजर टाइप की भी भूमि हो जाएगी। तो पानी भी एक निश्चित मात्रा में चाहिए खेतों को, ऐसा नहीं कि आप चौबीसों मतलब चौबीसों बारहों महीने आप उसमें पानी ही भरे रखो, तो ये दिक्कत हो जाएगी खेत के लिए। देखो उसके बाद सातवां प्रश्न है, कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? ओके, और इसमें है लाल मृदा, काली मृदा, जलोढ़ मृदा, लेटराइट मृदा। देखिए जलोढ़ मृदा सबसे उपजाऊ मृदा है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। और कपास की जो खेती है उसके लिए जो मतलब सबसे अच्छी मृदा है वो काली मृदा। और इसका मुख्य मतलब क्षेत्र कहाँ है कि कहाँ पाई जाती है, तो महाराष्ट्र में। इस चीज़ को भी आप लोग याद रखिएगा। तो कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त या सबसे अच्छी जो मृदा है वो काली मृदा है, ठीक है, और जो खासकर महाराष्ट्र में पाई जाती है। और सबसे अधिक मतलब सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी, जो हम लोग के खासकर उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार में पाई जाती है। ओके, आठवां प्रश्न है, आप लोग देख सकते हो भू, भूमि एक और डॉट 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 संसाधन है। कैसा संसाधन यहाँ भरना है? प्राकृतिक संसाधन, ना मानव निर्मित, सौर ऊर्जा से निर्मित या इनमें से कोई नहीं। तो भाई भूमि तो एक प्राकृतिक संसाधन है, हम लोग जो सब जानते हैं कि इसे मानव थोड़े मतलब बनाए, मानव निर्मित मतलब जिसे मानव ने बनाया, जैसे आपका मोबाइल फ़ोन ही हो गया, जो आपका मोबाइल फ़ोन है वो क्या है, उससे हमने ही खुद बनाया है तो मानव निर्मित हो गया। लेकिन सौर ऊर्जा से निर्मित ये भी गलत है, ये भी गलत है। लेकिन जो मतलब भूमि है एक प्रकृति मतलब प्रकृति द्वारा हमें प्राप्त है, तो यह प्रकृति संसाधन है, ठीक है। तो ही ऑप्शन ये सही हो जाएगा, प्राकृतिक संसाधन है। नौवां प्रश्न आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो कि भारत में सबसे पहले वन एवं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया। काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि भारत में सबसे पहले वन एवं वन्य जीव संरक्षण कब स्थापित किया गया या कब लागू किया गया, यह प्रश्न है। तो देखो इसका, इसका जो सही ऑप्शन है ये सेकंड वाला है, ठीक है, 1972। भारत में सबसे पहले वन एवं वन्य जीव के संरक्षण हेतु एक अधिनियम लाया गया और वह कब, 1972 में लाया गया। ये 1970, 1980, 1958 ये सभी ऑप्शन आपके गलत हैं। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि चिपको आंदोलन संबंधित है। ओके, चिपको आंदोलन किस चीज़ से संबंधित है? देखिए यहाँ आंदोलन का नाम मतलब लड़के सुनेंगे ना तो ये बोलेंगे यार ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है, ये हिस्ट्री से संबंधित होगा, ठीक है, वो तो ये हिस्ट्री एक तरह से हो ही गया, लेकिन मतलब ये आ, मतलब एक तरह से आपका ये जियोग्राफी में आप लोग पढ़ोगे इस चिपको आंदोलन के बारे में, बारे में जियोग्राफी यानी भूगोल में। चिपको आंदोलन क्या था कि देखिए मतलब एक टाइम था जिस समय बहुत सारे मतलब लोग जो थे ना पेड़ों की कटाई कर रहे थे, तो उस समय पेड़ों की कटाई से तो भाई बहुत नुकसान होता है, तो कुछ मतलब जो पर्यावरण को संरक्षित करने वाले लोग थे उन्होंने क्या किया कि जहाँ वो लोग मतलब पेड़ को काट काटने आते थे, लोग क्या करते थे कि पेड़ों पे मतलब चिपक जाते थे और मतलब पेड़ को काटने नहीं देते थे, तो इसी का उसका नाम मतलब पड़ गया चिपको आंदोलन। सेम तो जो ये चिपको आंदोलन था किससे संबंधित था, तो मतलब पेड़ों को कटने से बचाने के लिए, तो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि वन संरक्षण से संबंधित था, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। तो चिपको आंदोलन किससे संबंधित था, वन संरक्षण से, मैंने बता भी दिया कि कैसे, ठीक है। उसके बाद बा, उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि देखिए सलाल बांध किस नदी पर बना है, ठीक है, सलाल बांध किस नदी पे बना है, महानदी, सतलज, चिनाव, कृष्णा। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ये 2020 में एक ये क्वेश्चन पूछा था, तो इसलिए मैंने इसको पुटअप कर लिया। चिनाव नामक नदी पर ये सलाल बांध बनाया गया है, ठीक है। चलिए तो ये हम लोग के ग्यारह क्वेश्चन हो गए। आ, आगे हम चलते हैं, आगे और कुछ क्वेश्चन है उनको देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, आप लोग देख सकते हो कि निम्न में कौन सी एक रेशेदार फसल है, जूट, कॉफी, जौ, रबड़। तो भाई जूट, हम सब जानते हैं कि जूट क्या है, एक रेशेदार फसल है, ठीक है, इससे हमें रेशे प्राप्त होते हैं, तो बस सिंपल है जूट, ठीक है। ना कॉफी से हमें रेशा प्राप्त होता है, ना जौ से रेशा प्राप्त होता है, ना रबड़ से रेशा प्राप्त होता है, ठीक है, हमें किससे प्राप्त होता है, जूट से।
ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि झरिया प्रसिद्ध है, मतलब झरिया एक खान है, ठीक है, वो किस लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए, लौह अयस्क के लिए, कोयले के लिए या बॉक्साइट के लिए। तो देखिए झरिया खान जो है कोयले मतलब कोयले के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, इसमें से कोयला निकाला जाता है, तो ये ऑप्शन थर्ड वाला सही है, ठीक। उसके बाद देखिए चौदहवां प्रश्न है कि भारत में पंचायती राज्य की स्थापना हुई थी। ओके, भारत में पंचायती राज्य की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1980, 1992, 1990 या 1982 में, ठीक है। अब इसका आप लोग सही मतलब इसका आंसर बताओ कि भारत में पंचायती राज्य की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो देखो उन्नीस सौ बानवे में भारत में पंचायती राज्य की स्थापना हुई थी, ये आप लोग याद रखिएगा, प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नर्मदा बचाओ आंदोलन किससे संबंधित है, ठीक है, सतलज बांध से, नागार्जुन बांध से या हीराकुंड बांध से या सरदार सरोवर बांध से, ठीक है। तो देखिए ये इसका ये ऑप्शन सही है, क्योंकि न-, सरदार सरोवर बांध इस नर्मदा नदी पे बनाया गया था, तो वहाँ के मतलब जब बन रहा था तो वहाँ के कुछ किसान, कुछ लोग मतलब इस मतलब इस बांध को बनने से विरोध कर रहे थे कि यह मतलब नर्मदा नदी के लिए या फिर हमारे लिए भी काफ़ी हानिकारक हो जाएगा। अब उसका मतलब कई सारे कारण बता रहे थे लोग कि मतलब अगर बांध बन जाएगा तो इसके बहुत सारी मतलब जो मतलब जल है सरकार रोक लेगी, जिससे हम किसान खेती नहीं कर पाएंगे और कई सारा नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए मतलब उस समय वहाँ के लोगों ने एक मतलब आंदोलन शुरू किया जिसका नाम था नर्मदा बचाओ, ठीक है। मतलब और इस नर्मदा बचाओ का मुख्य उद्देश्य यही था कि उस पर बांध न बने, लेकिन आखिर तो सरकार तो वही गवर्नमेंट गवर्नमेंट है, ठीक है, वो तो बनाएगी ही बनाएगी, तो सरदार सरोवर बांध उस पर बनाई, तो इसी का लोग विरोध कर रहे थे। तो नर्मदा बचाओ आंदोलन किससे संबंधित है? तो सरदार सरोवर बांध से, ठीक। या इसका उल्टा भी पूछ दे कि सरदार सरोवर बांध किससे संबंधित है, तो नर्मदा नदी से, क्योंकि वो नर्मदा नदी पे बनाया गया है, सिंपल, ठीक है। उसके बाद नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना हुई। ओके, नेपाल में जैसे हम लोग के देश में लोकतंत्र की स्थापना हुई उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसी प्रकार नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना क्या किस वर्ष हुई? 2005 में, 2002 में, 2008 में, 2006 में। तो देखिए नेपाल में जो लोकतंत्र की स्थापना हुई वो 2008 में हुई, तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि लोकतांत्रिक सरकार में सभी नागरिक डॉट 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 हैं, एक समान, अलग अलग, अच्छे बुरे। तो भाई एक समान, क्योंकि लोकतांत्रिक यानी डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है उसमें सभी लोगों को एक समान माना गया है, ठीक है, अलग अलग नहीं है, बुरे हैं, अच्छे हैं, ये तो भाई कोई मतलब ही नहीं हुआ, ठीक है, एक समान। तो ये हम लोग का सत्रहवां क्वेश्चन हो गया। चलिए एक दो और इधर क्वेश्चन है उनको हम लोग देख लेते हैं। एक मिनट, यहाँ पे देखिए सत्रह के बाद अठारह नंबर यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे क्वेश्चन देख सकते हो कि निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, ठीक है। मतलब देखिए एक सर्वे के अनुसार देखा गया है कि जो हरियाणा राज्य है ना, उसके मतलब उसमें जो मतलब जो व्यक्ति स्थित हैं, ठीक है, उनकी जो आय है, आय मतलब वही आमदनी प्रति व्यक्ति अदर राज्य की अपेक्षा, मतलब हमारे देश में जितने भी राज्य है उन राज्यों की अपेक्षा प्रति व्यक्ति आय, आय मतलब वही उसके पास कितना पैसा है, मतलब अधिक है। तो वही कह रहा है कि निम्न, निम्न में से किस राज्य के प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, तो हरियाणा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ नब्बे में। अब इसका आप सही आंसर बताओ। तो देखो इसका जो मतलब सही आंसर है वो है ये सी वाला, उन्नीस सौ छियासी। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुआ। क्लियर, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। अंतिम और बीसवां जो प्रश्न है, देखिए विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ हुई थी? देखिए जो विश्व व्यापार संगठन है उसकी स्थापना न्यूयॉर्क में, सॉरी <laughs> न्यूयॉर्क बोला हूँ, जेनेवा में हुई थी, ठीक है। और कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में। तो देखिए ये मतलब डेट नहीं पूछता है, यही पूछता है कि कहाँ हुई थी, ठीक है। तो आप याद रखिएगा जेनेवा में विश्व व्यापार जो संगठन है उसकी स्थापना जेनेवा में हुई थी और उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, ठीक। तो आप इसको भी याद रख सकते हो आपका मन, लेकिन क्वेश्चन आपके ये एग्जाम में यही पूछता है, कई सालों मतलब देखा गया है कई सालों से। तो इस प्रकार ये पूरे के पूरे बीस आप लोग के ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे जो आप लोग का लेटेस्ट पैटर्न है पेपर का। मैं बता दूं कि आप लोग के मतलब शुरू शुरू में ह-, मतलब हर एक सब्जेक्ट में Hindi, English, math, social science, science, हर सब्जेक्ट में शुरू शुरू में बीस बीस मार्क के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर आप नहीं जानते तो आप, आ, चैनल पे जाकर इसके बारे में वीडियो देख सकते हैं, मैंने बना चुका है, या उसका लिंक भी इस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो चलिए मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप कमेंट जरूर करना। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।